हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Mean Average और डेविएशंस को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। क्लियर? अब देखो जो मीनिंग है Mean Average और deviation का वो क्या है। The average deviation of a set of scores is calculated by computing the mean and then the specific distance each score and that mean without regard to whether the score is above or below the mean. यानी कि हम क्या करेंगे यहाँ पे, जो एवरेज डेविएशंस है वो सेट ऑफ स्कोर्स का कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले हम क्या कैलकुलेट, क्या कंप्यूट करेंगे, मीन, और फिर हम चेक करेंगे कि जो हमारे पास ऑब्जर्वेशंस गिवन है, जो आइटम्स गिवन है, जो स्कोर गिवन है, वो कितना स्पेसिफिक डिस्टेंस है ईच स्कोर का। यहाँ पे स्कोर की जगह पे आप रिप्लेस कर सकते हो आइटम से, तो that the mean without regard. और हम इसमें क्या करते हैं, जो हमारे पास किसको इग्नोर करेंगे, regard the whether the score is above और बिलो, यानी कि अगर वो बिलो होंगे तो माइनस में वैल्यू आएगी, यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव साइंस को इग्नोर करते हुए हम क्या फाइंड आउट करते हैं, डेविएशंस। सबसे पहले मीन निकाल लेंगे और मीन के बाद हम चेक करते हैं कि जो हमारी एक्सआई है, यानी कि जो मिड वैल्यू है वो मीन से कितना deviation है, कितने डिस्टेंस पे है, जैसा कि हमने पह-, इसे जस्ट पहले वाली वीडियो में डिस्कस किया था। अब डेफिनेशन गिवन है मध्यमान विचलन की गिलफोर्ड के अनुसार। तो जो मध्यमान या माध्य विचलन या मध्यमान से भिन्न भिन्न प्राप्तांकों के विचलनों का मध्यमान है, जबकि बीजगणित चिन्हों को ध्यान में न रखा जाए। यानी कि जो मध्यमान या इसी को हम दूसरा नाम बोलते हैं क्या, माध्य विचलन, यानी कि मीन deviation. तो ये क्या होता है, जो मीन deviation होता है ये मध्यमान से भिन्न, यानी कि उसका डिफरेंस होता है प्राप्तांकों के विचलनों का और मध्यमान का। यानी कि जो हमने डेविएशंस निकालने हैं वो हमारे मीन deviation से कितने डिस्टेंस पे है, यानी कि उनका जो अंतर है वो क्या है। और इसमें हम बीजगणित मतलब यानी कि चिन्ह, मतलब यहाँ पे बात हो रही है कि साइन की प्लस और माइनस साइंस को हम क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। फिर हम इसी को जो दूसरा नाम भी क्या है स्टूडेंट्स कि it is also called an average absolute deviation, यानी कि हम इसी मेथड को क्या, किस नाम से जानते हैं, एवरेज एब्सोल्यूट डेविएशंस। तो it is the average distance of all of the element in a data set from the mean of the same data set. यानी कि हम क्या करते हैं, जो एवरेज डिस्टेंस होता है हमारे पास ऑल एलिमेंट्स का, इन डेटा सेट में तो उससे क्या करेंगे, from the mean of the same data set, यानी कि मीन वैल्यू से जो डेटा सेट है हमारे पास वो कितने डिस्टेंस पे है, इसी को हम क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। यानी कि मीन एब्सोल्यूट deviation क्या होता है हमारे पास, यही होता है कि जो हमारा मीन वैल्यू आई है वो हमारे पास जो सेट है डेटा का वो उससे कितना दूर है। मान लीजिए मैंने यहाँ पे राइट किया है टू थ्री फाइव, क्लियर, और यहाँ पे राइट किया मैंने मान लो टू, तो अब मैं मीन फाइंड आउट करूंगी यहाँ पे, तो हमारा मीन क्या निकलेगा, तो मीन आएगा हमारा फाइव सेवन थ्री टेन और ट्वेल्व अपॉन फोर करेंगे तो थ्री। अब मुझे deviation निकालूंगी मैं पहले, तो देखो जो थ्री है तो एक्स आई यानी कि मीन, इसमें से टू माइनस थ्री करूंगी तो minus one, three minus three zero, five minus three तो टू, और फिर three minus sorry two minus three तो माइनस वन। इस तरीके से हम क्या करते हैं, deviation फाइंड आउट करते हैं। और जब हम deviation फाइंड आउट करते हैं तो जैसे यहाँ पे हमारी जो वैल्यू आई वो माइनस वन आई है, तो यहाँ पे हम जो माइनस वन है ना इस साइन को क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। क्लियर। अब जो नेक्स्ट है हमारे पास है कैलकुलेशन ऑफ मीन और एवरेज deviation, यानी कि जो एवरेज deviation है इसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, दो तरीके हैं हमारे पास। यानी कि mean deviation M D means यहाँ पे मीन deviation और ए डी बी क्या होता है, एवरेज deviation. Average deviation और मीन deviation बात एक ही है। फ्रॉम अनग्रुप्ड डेटा, अगर जो हमें डेटा गिवन है वो किस फॉर्म में है स्टूडेंट्स, अनग्रुप्ड फॉर्म में, उस केस में हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, M D is equal to summation modulus D, या इसी को हम बोल देते हैं बार अराउंड डी। क्लियर कि ये बार के साइन, या वैसे हम इसको मॉडुलस ही रीड करते हैं अपॉन एन। और एम डी मीन्स क्या होता है, मीन deviation, और एन मीन्स क्या होता है, नंबर ऑफ स्कोर्स, और डी मीन्स होता है deviation of a score from the mean value, and D bar यानी कि जो हमारे पास मॉडुलस डी होता है ये क्या करते हैं, प्लस और जो माइनस के साइन हम इसको डिसरिगार्डेड करते हैं at the time of addition, यानी कि हम प्लस माइनस के साइंस को इग्नोर करते हुए सिंपली क्या करते हैं, ऐड करते हैं, ऐड करते हैं। अगर हमें गिवन होता है डेटा किस फॉर्म में, ग्रुप्ड फॉर्म में, लाइक टेन टू फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ट्वेंटी, इस तरीके से, तो उस केस में हम मीडियन कैसे फाइंड आउट करते हैं, समीशन एफ यानी कि फ्रीक्वेंसी की मल्टीप्लाई करते हैं हम किससे, deviation से, और डिवाइड बाय क्या आएगा, नंबर ऑफ, ठीक है, स्कोर्स क्या है, एन मीन्स, तो D deviation of scores from the mean, F means frequency और N means number of scores. इसलिए जो ग्रुप्ड डेटा से क्या, क्या फॉर्मूला हमारे पास, summation F multiply modulus D divide by N. Clear. अब हम प्रैक्टिकली क्वेश्चंस को करेंगे।
तो हमें समझ आ जाएगा अच्छे से। तो सबसे फर्स्ट जो मैंने यहाँ पे डेटा लिया है वो डेटा लिया है मैंने यहाँ पे क्या, निम्नलिखित अव्यवस्थित अंकों का मध्यमान विचलन ज्ञात करें। तो देखिए हमें क्या है, अव्यवस्थित मीन्स अनग्रुप्ड डेटा गिवन है 20, 24, 13, 16, 18, 22, 14, 10, 11 एंड 15। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमें अनग्रुप्ड डेटा है हम इसको राइट करेंगे, यानी कि हमारा क्या है मीन। तो राइट करेंगे हम क्या, 20, 24 और 13, फिर है हमारे पास 16, 18, 22 एंड 14, 10, 11 एंड 15। क्लियर। और जो यहाँ पे मैं क्या नहीं फाइंड करना है, देखो पहले फॉर्मूला बताओ क्या था हमारे पास। फॉर्मूला था जो मीन डेविएशंस का अनग्रुप्ड डेटा था, तो हमारे पास फॉर्मूला था M D is equal to summation modulus D upon N. और जो डी है वो डेविएशंस क्या निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, डी हम कैसे फाइंड आउट करते हैं डेविएशन। जब मैं क्या करूंगी एक्स आई जो हमारे पास है इसमें से मैं मीन वैल्यू को माइनस करूंगी तो क्या निकलता है डेविएशन, यानी कि जो हमारे ये स्कोर्स हैं वो मीन वैल्यू से कितने डिस्टेंस पे है। ठीक है, एक्स में से हम माइनस करते हैं मीन वैल्यू को। अब मुझे मीन फाइंड आउट करना पड़ेगा पहले। अब मीन निकालने का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, जो मीन है, मीन का फॉर्मूला होता है summation x upon N. Simple, देखो जब सिंपल मुझे यहाँ मीन फाइंड आउट करना है तो क्या फॉर्मूला लगता है, जितने भी ऑब्जर्वेशन है जो स्कोर्स है इन सबको ऐड करो और divide by number of scores या ऑब्जर्वेशन यहाँ पे कितने हैं टोटल। तो आप इन सबको ऐड करोगे, ये हमारा कितना बनता है यहाँ पे 160, यानी कि समीशन एक्स क्या है हमारा 160। और नंबर ऑफ कितने हैं ये ऐसे 1 2 3 4 5 6, आप इसको ऐसे ऐड करोगे तो ये हमारे पास कितने हैं 10। तो 160 अपॉन 10, तो वैल्यू क्या आएगी हमारे पास 16। क्लियर। अब मैं क्या करूंगी, जो वैल्यू आई है मीन, एक्स आई में से हम माइनस करेंगे मीन को, तो मैं क्या करूंगी यहाँ पे जैसे 20 माइनस 16 तो बचेगा 4, फिर नेक्स्ट में हम करेंगे 24 माइनस 16 करोगे तो बचेगा 8, फिर 13 माइनस 16 करेंगे तो हम 3, और 16 माइनस 6 करेंगे तो हम क्या बन जाएगा यहाँ पे 0, और फिर 18 माइनस 16 2। क्लियर। अब 22 माइनस करेंगे ठीक है, अब 14 माइनस देखो, वैसे तो हम 14 माइनस सिक्सटीन करेंगे तो हमारा क्या बनेगा, माइनस टू बनेगा, लेकिन अभी हमने रीड किया क्या कि हम जब मॉडुलस डी, हमें यहाँ पे मॉडुलस डी लेना है, तो इस केस में हम जो माइनस का साइन है उसको इग्नोर करते हैं, इसलिए वैल्यू आएगी यहाँ पे प्लस टू, तो और यहाँ पे वैल्यू आएगी, देखो वैसे तो माइनस सिक्स है बट हम राइट करेंगे प्लस सिक्स, और यहाँ पे हमारा क्या है ये टेन, और इलेवन माइनस हम राइट करेंगे यहाँ पे सिक्सटीन, तो इस केस में बचेगी वैल्यू हमारी फाइव, और लास्ट आएगी हमारी वैल्यू क्या वन। अब हम क्या करेंगे, समीशन करेंगे यहाँ पे मॉडुलस डी, यानी कि जो हमारी वैल्यू आई है इन सबको आप ऐड करोगे तो यहाँ पे जो आपकी वैल्यू बनेगी वो बनेगी eight plus four twelve fifteen seventeen nineteen और ये ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव सेवन, ये आपकी जो वैल्यू आएगी वो क्या बनेगी यहाँ पे थर्टी सेवन। अब मैं क्या करूँगी, फॉर्मूले में हम पुट करेंगे डायरेक्ट, क्या है समीशन मॉडुलस डी की वैल्यू क्या आई है हमारी थर्टी सेवन अपॉन एन, यानी कि नंबर ऑफ टर्म कितने हैं हमारे पास जो गिवन है वो है टेन, तो आंसर will be three point seven, यानी कि जो हमारा मीन deviation है अनग्रुप्ड डेटा का, तो वो क्या आया है यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन। क्लियर। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर हमें जो गिवन है डेटा किस फॉर्म में, ग्रुप्ड फॉर्म में, लाइक फिफ्टी से फिफ्टी फोर है, ठीक है, फोर्टी फाइव से फोर्टी नाइन है, इस तरीके से गिवन, तो उस केस में हम कैसे फाइंड आउट करते हैं मीन deviation को। तो सबसे पहले हम फॉर्मूला राइट करेंगे कि हमें चाहिए क्या है, उसी के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं फिर क्वेश्चंस को फाइंड आउट करेंगे। अब मैंने यहाँ पे दो क्वेश्चंस राइट किए हैं, एक में हमें क्या करना है, दोनों ही सेम क्वेश्चन है, बस करने का थोड़ा सा मेथड अलग होगा, क्योंकि इसमें क्या बोला गया हमें, निम्नलिखित अंक सामग्री का मीन deviation फाइंड करना है जिसमें मध्यमान मीन्स मीन दीर्घ विधि से ज्ञात किया जाए, यानी कि जो हम मीन फाइंड आउट करेंगे वो हमें क्या करना है, लॉन्ग मेथड से निकालना है और उसके बाद हमें क्या करना है, मीन डेविएशंस को फाइंड करना है। तो पहले हम मीन फाइंड आउट करेंगे। अब मैं फॉर्मूला राइट करती हूँ कि मीन deviation का फॉर्मूला क्या होता है। मीन deviation का फॉर्मूला होता है हमारे पास कॉन्टिन्यूअस सीरीज में क्या होता है, समीशन एफ मॉडुलस डी, यानी कि समीशन हमें मल्टीप्लाई करना एफ के और मॉडुलस डी की, और अपॉन क्या आएगा हमारे पास एन।
क्लियर? अब देखो जो समीशन एफ और मॉडुलस टी, अब मॉडुलस टी कब निकलता है मेरा, उससे पहले मुझे क्या करना होता है, मीन फाइंड आउट करना होता है, और जो स्कोर सा है, जो मिड वैल्यू है एक्स आई है, उसमें से हम माइनस करते हैं मीन वैल्यू को, तो तब हमारा क्या निकलता है, deviation. तो deviation के लिए मुझे मीन फाइंड आउट करना पड़ेगा। क्लियर? और जो मीन है वो मुझे कैस, किस मेथड से फाइंड आउट करना है, अब लॉन्ग मेथड से। क्लियर? अगर आप सबसे फर्स्ट तो हम क्या करेंगे, अब जो को-, हमारी जो सीरीज है यहाँ पे वन का गैप है, क्लियर, क्योंकि ये फोर्टी नाइन है, यहाँ फिफ्टी है, यहाँ फोर्टी फाइव है, यहाँ फोर्टी फाइव है, सॉरी यहाँ फोर्टी फोर है, ये फोर्टी फाइव है, ये थर्टी नाइन है, फोर्टी। तो हम वही लोअर लिमिट में से क्या करते हैं, माइनस करते हैं और अपर लिमिट में ऐड करते हैं। क्लियर? तो हम इसको बनाएंगे तो यहाँ पे हमारी कॉन्टिन्यूस सीरीज बनाएंगे हम सबसे फर्स्ट, तो क्या बनेगी ये, इसमें से माइनस करेंगे फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव और ये क्या बन जाएगी फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव ऐड करेंगे, यहाँ पे माइनस करेंगे तो फोर्टी फोर पॉइंट फाइव और इसमें क्या करेंगे प्लस करेंगे तो फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव और अगेन ये क्या बन जाएगी अब हमारी, इसमें से माइनस करेंगे तो थर्टी नाइन पॉइंट फाइव प्लस करेंगे फोर्टी फोर पॉइंट फाइव, तो इससे नेक्स्ट बनेगी हमारी माइनस करेंगे तो थर्टी फोर पॉइंट फाइव और यहाँ पे थर्टी नाइन पॉइंट फाइव, फिर थर्टी में से माइनस करेंगे ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव और ये थर्टी फोर पॉइंट फाइव। अब यहाँ पे ट्वेंटी फाइव में से करेंगे ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव और ये बनेगी ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव, फिर माइनस करेंगे तो ये नाइनटीन पॉइंट फाइव और ये बनेगी ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव, फिर माइनस करेंगे फोर्टीन पॉइंट फाइव, ऐड करेंगे नाइनटीन पॉइंट फाइव और लास्ट ये बनेगी नाइन पॉइंट फाइव से फोर्टीन पॉइंट फाइव। अब सबसे फर्स्ट तो हमने क्या किया, जो क्लास इंटरवल था इसको चेंज कर लिया। अब फ्रीक्वेंसी है तो अब मुझे मिड टर्म निकालनी है, ठीक है। ये क्लास इंटरवल हमने चेंज किया है, अब हम इस क्लास इंटरवल को फोकस करेंगे। तो जो हमारी एक्स आई है, मिड वैल्यू है, वो कैसे निकलती है, अगर आपको पता है तो ठीक है, अगर नहीं पता तो देखो फॉर्मूला क्या था, मिड वैल्यू निकालने का फॉर्मूला होता है हमारे पास क्या, X I is equal to क्या होता है, upper limit plus lower limit divide by two, यानी कि फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव में मैंने ऐड करूंगी fifty four point five upon two, तो फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव में फाइव ऐड किया तो क्या बना फिफ्टी, और फिफ्टी में हम फिफ्टी फोर ऐड करेंगे तो one hundred four divide by two, तो ये बनेगा हमारा फिफ्टी टू। क्लियर? तो जो एक्स आई है वो क्या है अब फिफ्टी टू। अब मैं क्या करूंगी, जो हमारी एक्स आई की वैल्यू है इसमें हम जो गैप है हमारे क्लास इंटरवल का वो सब में क्या है, कॉन्टिन्यूअस सीरीज है, इक्वल गैप है फाइव फाइव, तो मैं यहाँ पे ऐड करती जाऊंगी।
सॉरी, क्योंकि अब ये क्या है, हमने जो क्लास इंटरवल है वो नीचे से यहाँ से, यानी कि हमने किस ऑर्डर में राइट कर रखी है, अब ये डिसेंडिंग ऑर्डर में है, यानी कि सबसे ग्रेटर है फिर लोएस्ट लोएस्ट। तो इस केस में हम क्या करेंगे, अब माइनस करेंगे। अगर ये असेंडिंग ऑर्डर में होता तो हम प्लस करते, तो मैं माइनस करूंगी, ये क्या बनेगा 47, फिर माइनस करेंगे तो 42, फिर माइनस करेंगे 37, फिर 32, फिर 27, 22, और ये बनेगा 17, और ये लास्ट मिलेगी हमारी, माइनस करेंगे तो 12। क्लियर। अब देखो जब हम लॉन्ग मेथड से करते थे तो हमारे पास क्या था फॉर्मूला, एफ आई की मीन निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, summation F I X I upon N, यही है फॉर्मूला। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगी, जो समीशन एफ आई और एक्स आई की क्या कर देंगे हम मल्टीप्लाई। अब 52 टू ज़ा करेंगे तो क्या आएगा 104, फिर 47 टू ज़ा करेंगे तो क्या बनेगा 94, फिर 42 थ्री ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स और 126, फिर 37 थ्री ज़ा 111, फिर 160 और मल्टीप्लाई करोगे 108 और ये बनेगा 66 और ये 17 34 और 12 वन ज़ा 12। अब हम इन सब का समीशन करेंगे। Summation F I X I क्या है हमारे पास, वो बनेगा आपका 815। और जो समीशन एफ आई है वो क्या है हमारे पास 25। क्लियर। अब देखो मीन निकाल लूंगी मैं सबसे फर्स्ट मीन वैल्यू। तो जो हमारा मीन है, मीन का क्या फॉर्मूला होता है, summation F I X I upon summation F I. तो summation F I X I की वैल्यू क्या है हमारे पास, 815 अपॉन 25 करेंगे तो जो एक हमारी आएगी फाइव वन जा फाइव, फाइव फिर ये किस पे चलेगा फाइव थर्टी, फाइव सिक्स जा थर्टी और फाइव थ्री ज़ा और ये फाइव फाइव ज़ा। अब इसको दोबारा फर्दर कैंसिल करेंगे तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन और ये फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। क्लियर। तो ये बनेगा यहाँ पे 32.6। ये हमारे क्या है मीन वैल्यू। अब देखो हम deviation निकालते हैं तो deviation कैसे निकालते हैं कि जो मीन वैल्यू से हमारे जो स्कोर्स है, मिड वैल्यू है, वो कितना दूर है। तो अब हम माइनस करेंगे, अब माइनस करेंगे यानी कि अब हम करेंगे X I minus mean value is equal to हमारा क्या निकल जाएगा डी, मॉडुलस डी। क्लियर। तो अब 52 माइनस करेंगे हम क्या, जैसे 52 में से जो मीन वैल्यू क्या आई हमारी 32.6, इसको मैं क्या करूंगी माइनस, तो जो यहाँ पे आंसर आएगा वो 19.4। फिर ऐसे मैं माइनस करूँगी तो 14.4 और नेक्स्ट आएगी हमारी 9.4। क्लियर। 42 में से मैं क्या किया, माइनस किया 32.6 को, फिर 37 में से करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू आएगी 4.4, फिर 32 में से 30.26 करेंगे तो 0.6, फिर 27 में से करेंगे 5.6, 10.6, 15.6 एंड लास्ट वन क्या बचेगी 20.6। अब मॉडुलस डी, लेकिन हमें फॉर्मूले में क्या चाहिए, मीन deviation, तो समीशन एफ इंटू मल्टीप्लाई क्या होता है, मॉडुलस डी। तो अब मुझे मॉडुलस डी तो निकल गया, इसकी मल्टीप्लाई अब फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमें किससे करनी पड़ेगी, एफ आई से। क्लियर। अब हम 19.4 की मल्टीप्लाई करेंगे 2 से, तो देखो अब समीशन हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं किसकी, एफ आई की और मॉडुलस डी की। क्लियर। अब फोर टू ज़ा एट पॉइंट नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट, फिर 14.4 की करेंगे 2 से तो पॉइंट एट और फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट। अगेन क्या बनेगी हमारे पास 28.2, फिर 13.2 और यहाँ पे 6 किससे करेंगे तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ज़ीरो पॉइंट थर्टी। क्लियर। और फिर नेक्स्ट बनेगी हमारे पास, यहाँ पे आप राइट करोगे 5.6 की, फिर 4 से करेंगे तो ये बनेगी 22.4, 13, 1.8, 31.2 एंड 20.6, सीधा वन जा से हो रही है। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, इस कंप्लीट जो हमारी आई है समीशन एफ आई और मॉडुलस डी का समीशन, यानी कि हम अब सबको ऐड करेंगे, तो आप इन सबको ऐड करोगे तो जो लास्ट में समीशन आएगा आपका वो बनेगा यहाँ पे two thou-, two hundred eighteen, sorry. Clear. तो वो क्या बनेगा 218। तो अब मैं क्या करूंगी, देखो summation F I modulus D और जो समीशन एफ आई है उन सब वैल्यू को हम पुट करेंगे मीडियन में। तो हमारी वैल्यू क्या है, देखो जो वैल्यू है हमारी mean deviation is equal to summation F और मॉडुलस डी की वैल्यू आई है 218 और समीशन एफ आई यानी कि एन, देखो समीशन एफ आई भी बोल सकते हैं और इसी को हम क्या बोलते हैं, एन भी बोलते हैं। क्लियर। तो ये वैल्यू क्या है हमारी 25, तो यहाँ पे क्या बनेगी हमारी 8.7, अब इसको डिवाइड करोगे तो 8.72 इज योर आंसर। क्लियर। थोड़ा सा है डिफिकल्ट, लेकिन आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे तो इजी भी है।
सबसे फर्स्ट मैं एक बार जल्दी से इसको रिवाइज करवा देती हूँ। देखो क्लास इंटरवल गिवन है, फ्रीक्वेंसी आपको गिवन है। अगर आपको क्लास इंटरवल कॉन्टिन्यूअस सीरीज में है तो उस केस में हमें कुछ नहीं करना, फिर तो एज इट इज राइट करना है वो। तो क्लास इंटरवल को मैंने कॉन्टिन्यूअस सीरीज में बनाया। कॉन्टिन्यूअस सीरीज में आपको अब आता है बनाना कैसे कि जो हमारी लोअर लिमिट होती है उसमें से हम माइनस करते हैं और अपर लिमिट में क्या करते हैं, ऐड करते हैं, जितने का गैप होता है उसको डिवाइड बाय टू करके। क्योंकि यहाँ पे वन का गैप था इसलिए हम डिवाइड बाय टू करेंगे तो क्या वैल्यू आती है, जीरो पॉइंट फाइव। अगर यहाँ पे टू का गैप होगा तो उस केस में हम लोअर लिमिट में से माइनस करेंगे वन को और अपर लिमिट में ऐड करेंगे वन को। फिर हमने मीन लॉन्ग मेथड से बोला था, इसलिए हम एफ आई और एक्स आई मिड टर्म निकाल ली। एफ आई एक्स आई किया, हमने मीन वैल्यू निकाल ली, तो मीन वैल्यू हमारी है थर्टी टू पॉइंट सिक्स। फिर हम एक्स आई में से मीन वैल्यू को माइनस किया, हमने डेविएशंस को फाइंड आउट किया, डेविएशंस की फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई की और हमारा जो मीन डेविएशन का फॉर्मूला था क्या, summation F D I divide by N, या हम इसको ही राइट करते हैं समीशन एफ आई में क्या की वैल्यू पुट की, तो हमारा मीन डेविएशन निकल गया। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी सेम ही है, क्लियर। बट यहाँ पे जो मीन फाइंड आउट करना वो किस मेथड से करना, हमें शॉर्टकट मेथड से करना है। तो देखो जो हमारी वैल्यूज आएंगी यहाँ पे क्लास इंटरवल वो आपको पता है, न्यू क्लास इंटरवल जो इस केस में था सेम वही स्टेटमेंट है, नाइनटीन फोर्टी नाइन पॉइंट माइनस करेंगे तो क्या आएगा forty nine point five, fifty four point five, again forty four point five, forty nine point five, फिर हमारा यहाँ पे thirty nine point five, forty four point five. Clear. आप एज इट इज जो पिछले क्वेश्चन में था सेम आ जाएगा। अब मैंने एफ आई हमें गिवन है क्वेश्चन में, तो मिड वैल्यू भी आपकी निकल जाएंगी। तो मिड वैल्यू क्या निकली थी हमारी, जो एक्स आई था वो क्या निकला था हमारा फिफ्टी टू, फोर्टी सेवन, फिर फोर्टी टू था, फिर थर्टी सेवन था यहाँ पे, और यहाँ थर्टी टू है, और यहाँ ट्वेंटी सेवन है, और यहाँ ट्वेंटी टू, और इस केस में सेवनटीन, और लास्ट में था ट्वेल्व, इन दोनों के बीच में। क्लियर। अब देखो एक्स आई भी है। अब मुझे क्या करना है, उसने बोला शॉर्टकट मेथड से, तो मैं यू आई वाला मेथड है जो उससे क्या फाइंड आउट करूंगी यहाँ पे मीन। क्लियर। तो यू आई में हम क्या करते हैं, एज्यूम्ड मीन मान के चलते हैं कि जो हमारा एज्यूम्ड मीन है वो क्या होगा। मान लीजिए मैंने यहाँ पे ए जो एज्यूम्ड मीन है वो थर्टी टू को लेट किया है। अब ध्यान से देखना, क्योंकि हमने, मैंने आपको क्या बताया था पहले वाली वीडियो में, अब हम यू आई की वैल्यू क्या होती है, X I minus A upon H. मैंने आपको क्या बताया था, क्योंकि उस केस में हमारी जो सीरीज थी वो असेंडिंग ऑर्डर में होता, जो क्लास इंटरवल था वो असेंडिंग में था, जैसे ten to fourteen, fifteen to nineteen, twenty to twenty four, लेकिन यहाँ पे डिसेंडिंग में है।
तो इस पर्टिकुलर केस में इसके सामने तो वही रहेगी कंडीशन, बस वो क्या हो जाएंगे अब नीचे जीरो। अब देखो यहाँ पे हमारा क्या बनेगा थर्टी टू, यानी कि ट्वेंटी सेवन माइनस करेंगे, यहाँ पे वैल्यू अब क्या आएगी माइनस की, minus one minus two minus three minus four, और यहाँ पे वन टू थ्री फोर क्या हो जाएगा पॉजिटिव। क्लियर, क्योंकि अब यहाँ पे जो सीरीज चेंज हुई है, जो हमारी एक्स आई की वैल्यू है वो चेंज हुई, क्योंकि ये किस ऑर्डर में है अब डिसेंडिंग ऑर्डर में है। क्लियर, अब हम क्या करेंगे एफ आई एक्स आई की, सॉरी अब हमें क्या चाहिए होता है, पहले यहाँ पे फॉर्मूला राइट करो मीन का। मीन का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, यानी कि A plus summation F I U I divide by summation F I multiply H या सी आई, मतलब क्लास इंटरवल। और ये वैल्यू है हमारी ट्वेंटी फाइव, और हम क्या करेंगे एफ आई की और यू आई की क्या कर देंगे अब मल्टीप्लाई। तो एफ आई और यू आई की मल्टीप्लाई क्या आएगी हमारी, फोर टू ज़ा एट, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री ज़ीरो, माइनस फोर, थ्री टू ज़ा माइनस सिक्स, थ्री टू ज़ा माइनस सिक्स, माइनस फोर। तो देखो सिक्स और सिक्स तो दो सिक्स यहाँ से कैंसिल, और माइनस फोर और माइनस फोर और प्लस के एट ये भी कैंसिल, तो बचेगा क्या only summation F I U I is equal to है आपका थ्री। अब वैल्यू पुट करूंगी मैं, अर्थमेटिक मीन कितना था हमारा थर्टी टू प्लस, अब हमारे पास जो summation F I U I की वैल्यू क्या आई है three upon summation F I की वैल्यू क्या है ट्वेंटी फाइव, और जो एच है, अब देखो मैंने बताया था जो हम न्यू क्लास इंटरवल लेते हैं उस बीच का गैप, तो यहाँ पे अब कितने का गैप है हमारा फाइव का, तो इंटू फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और थ्री बाई फाइव कर, को आप डिवाइड करोगे तो ये किस पे चलेगा ज़ीरो पॉइंट और ये फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। क्लियर, तो ये वैल्यू आएगी आपकी थर्टी पॉइंट सिक्स। क्लियर, देखो अब मैंने इस सेम क्वेश्चन को दूसरे मेथड से, यानी कि हमने डायरेक्ट मेथड से किया था, उस केस में भी जो मेरा मीन था वो क्या निकला था थर्टी पॉइंट सिक्स। अब मैंने शॉर्टकट मेथड्स को यूज किया है तो इस केस में भी जो मेरा मीन आंसर है वो क्या है थर्टी टू पॉइंट सिक्स है। अब मीन निकल गया, अब हम क्या फाइंड आउट करेंगे सेम डेविएशंस। क्लियर, तो अब जो डेविएशन होगी वही सेम फॉर्मूला, यानी कि मॉडुलस डी किसके इक्वल होता है एक्स आई माइनस एम, यानी कि जो एक्स आई वाली वैल्यू है इसमें से माइनस करेंगे मीन वैल्यू, यानी कि फिफ्टी टू माइनस मीन की वैल्यू क्या है थर्टी टू पॉइंट सिक्स, तो यहाँ पे आएगा आपका नाइनटीन पॉइंट फोर, फिर फोर्टी सेवन में से करेंगे fourteen point four, nine point four, four point four, same वही वैल्यू आएगी zero point six, five point six, ten point six, fifteen point six, और जो लास्ट वैल्यू होगी वो क्या होगी ट्वेंटी पॉइंट सिक्स। और क्या करेंगे हम, हमें फॉर्मूले में क्या चाहिए है, एफ या यानी कि फ्रीक्वेंसी और मॉडुलस डी की हम क्या करेंगे अब मल्टीप्लाई। तो अगेन फ्रीक्वेंसी की और मॉडुलस डी की मल्टीप्लाई करोगे, 19.4 की मल्टीप्लाई करेंगे हम 2 से, तो 38 पॉइंट क्या बनेगा हमारे पास 8, फिर 28.8, फिर 20, नेक्स्ट जो वैल्यू बनेगी वो भी क्या बनेगी हमारी 28.8, 13.2, फिर 0.30 और लास्ट 22.4, 31.8 और 31.2 और ये 20.6। और इन सबको आप ऐड करोगे तो अगेन जो हमारा summation F I modulus D की जो वैल्यू आएगी वो 218। क्लियर। अब मैं क्या करूँगी, जो हमारे पास मीन निकालने का यानी कि मीन डेविएशंस का क्या फॉर्मूला है, mean deviation is equal to क्या है हमारे पास, yes, summation F modulus D upon summation F I भी राइट कर सकते हो या एन भी राइट कर सकते हैं। तो समीशन एफ आई और मॉडुलस डी की वैल्यू क्या है, 218 अपॉन 25, तो आंसर will be 8.72। Clear. देखो आंसर बहुत केस में क्या है हमारा सेम है, सिर्फ करने का जो क्वेश्चन करने का मेथड है वो क्या है अलग, बल्कि सिर्फ मीन निकालने का मेथड अलग है, बाकी तो सेम है। क्योंकि डेविएशंस तो हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, जो हमारी एक्स आई यानी कि जो मिड वैल्यू होती है उसमें से हम माइनस करते हैं मीन को, तो डेविएशन और डेविएशन की मल्टीप्लाई किससे करनी है हमें, फ्रीक्वेंसी से। क्लियर। अब क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना। अब लास्ट है कि जो हमने मीन डेविएशन किया है इसकी मेरिट्स और डीमेरिट्स क्या क्या है, लिमिटेशंस क्या क्या है। तो फर्स्ट इसकी हम मेरिट्स पे फोकस करेंगे। जो हमारे पास मीन डेविएशन होता है तो इसकी क्या विशेषता है कि इसकी गणना और इसे समझना आसान होता है, यानी कि हम इसको कैलकुलेट करें और इसको अंडरस्टैंडिंग यानी कि अंडरस्टैंड करना क्या होता है, ईजी होता है, इसको समझना सरल होता है। वितरण के सभी अंकों का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि अभी हमने देखा हम मीन फाइंड कर रहे तो हम जितने भी ऑब्जर्वेशन थी जो स्कोर्स थे तो सभी को क्या किया था हमने, प्रयोग करके ही क्वेश्चंस को किया था। यह दूरतम मूल्यों से कम प्रभावित होता है, यानी कि जो डिस्टेंस होता है हमारे नंबर ऑफ स्कोर्स में, तो इससे क्या होता है, ये कम प्रभावित होता है। फिर इसकी सीमाएं क्या क्या है हमारे पास, यह आगामी बीजगणितीय अभिक्रिया यानी कि जो एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट के योग्य नहीं है, जो हम एल्जेब्रा करते हैं तो उस केस में हम इसको यूज नहीं कर सकते, किसको, मीन डेविएशंस को। और जो लास्ट है इसकी सीमा क्या, इसमें चिन्हों को नजर नज़रअंदाज किया जाता है, यानी कि हम जो प्लस माइनस के साइन होते हैं उसको क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। जैसे हमने क्वेश्चन में किया था कि जब हम एक्स आई में से हमने माइनस किया था तो वहाँ उस केस में हमारी जो वैल्यू थी वो माइनस का बन रहा था वहाँ पे, लेकिन हमने माइनस को इग्नोर करते हुए ठीक है, तो सिर्फ वैल्यू पे फोकस किया था, चाहे वो वैल्यू प्लस थी या माइनस में थी, सिंपली हमने क्या किया था, ऐड किया था, बल्कि हमने माइनस के साइंस को तो यूज नहीं किया था। आपको देखो मैंने ये क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए दिया है, आपके पास जो बुक है या नेट है जहां से भी अवेलेबल होते हैं आपको क्वेश्चन, वहां से प्रैक्टिस करिए। क्लियर? Thank you students.